आप सभी लोगों का स्वागत है sublime classes में। हम देख रहे हैं साइकोलॉजी 300 क्वेश्चंस की सीरीज और ये हमारा जो पार्ट है वो है 8। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि जो पिछले वाले में यानी कि पार्ट 7 में हमने जो आपसे क्वेश्चन पूछा था, आत्मकेंद्रित व्यक्ति किस प्रकार का होता है, तो इसका जो सही आंसर है मैं आपको बता दूं, इसका सही आंसर है अंतर्मुखी। आत्मकेंद्रित जो होता है वो इंट्रोवर्ट होता है और ये जो पार्टीशन किया था, एक तरीका बताया था, परिप्रेक्ष्य बताया था, वो श्रीमान युंग जी ने बताया था। इनको युंग और जुंग दोनों तरीके से सुना जाता है, इसलिए आप दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, ये दोनों एक ही बात है। और अंतर्मुखी, बहुर बहिर्मुखी और उभयमुखी तीन प्रकार के इन्होंने प्रकार बताए थे व्यक्तित्व के। तो चलिए फिलहाल आज का विषय शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के विषय में हम मोस्टली बात करेंगे शिक्षण शिक्षण विधियों की और जो शिक्षण विधियों से संबंधित कॉन्सेप्ट्स हैं उन पर बात करेंगे। तो पहला प्रश्न है, पाठ्य पुस्तक विधि क्या है? तो विषय वस्तु को रटने के लिए, शिक्षण की सरलता के लिए, अध्यापक की सहायता के लिए या विषय वस्तु के सूचनाओं के संप्रेषण के लिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है विषय वस्तु के सूचनाओं का संप्रेषण करना। तो जो उसमें संबंधित विषय होता है उससे संबंधित सूचनाएं पुस्तकों में होती हैं जिसके बारे में हमें ज्ञान प्राप्त होता है। शिक्षा की खेल विधि का अर्थ क्या है? खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा, खेल क्रियाओं द्वारा मनोरंजन, खेल की शिक्षा और क्रियाशीलता पर जोर। तो इसका सही आंसर होगा ए, खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा। जॉन डीवी के अनुसार शिक्षा क्या है? सामाजिक आवश्यकता है, वैयक्तिक आवश्यकता है, मनोवैज्ञानिक आवश्यकता है या सैद्धांतिक आवश्यकता है? देखिए, जॉन डीवी एक प्रकार से प्रयोजनवादी हैं, तो वो प्रयोजन से संबंधित बात करेंगे, क्रियात्मकता से संबंधित बात करेंगे, लेकिन करके सीखना भी एक प्रकार से एक प्रकार का मनोविज्ञान है जो ये बताता है कि जितना अच्छे से हम किसी काम को करते हैं वो हमारे दिमाग में और उतना अच्छे से बैठ जाता है, स्थिर हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पर जो सी है यानी कि मनोवैज्ञानिक आवश्यकता है, ये सही हो जाएगा। नर्सरी स्कूलों की शुरुआत किसने की? मैंने इससे भी पहले इसी तरीके का एक पार्ट में क्वेश्चन पूछा था कि एल के जी और यू के जी की शुरुआत किसने की थी, तो सेम आंसर है, नर्सरी की शुरुआत जो है वो फ्रोबेल ने की थी, नर्सरी स्कूलों की शुरुआत। ठीक है। विशिष्ट से सामान्य तथा स्थूल से सूक्ष्म की ओर शिक्षण सूत्र पर आधारित विधि कौन सी है?
विशिष्ट से सामान्य, ठीक है, इस चीज को बहुत अपने मन में बैठा लीजिए क्योंकि ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है कि जो विशिष्ट से सामान्य की ओर चलता है वो क्या होता है और स्थूल से सूक्ष्म की तरफ चलता है वो क्या होता है। तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, वैसे मैंने जो शिक्षण विधियों वाला वीडियो है उसमें पूरी बात बताई है। यहाँ पर आपको ध्यान देना है विशिष्ट क्या होता है। हमेशा अपने दिमाग में रख लीजिए कि विशिष्ट जो होते हैं वो होते हैं उदाहरण, विशिष्ट होते हैं उदाहरण, जो भी किसी भी परिभाषा के हों या किसी भी संप्रत्यय से संबंधित उदाहरण हो, वो विशिष्ट होते हैं स्वयं में। जो सामान्य होती है यानी कि जनरल चीजें होती हैं, जनरलाइजेशन जब किया जाता है तो उसको एक परिभाषा के रूप में प्रस्तुत किया जाता है जो सब पर लागू होती है। तो जो विशिष्टता है ये सब पर लागू नहीं हो सकती, लेकिन जो सामान्य बात है ये सब पर लागू होती है। इसीलिए कौन सी विधि है जो विशिष्ट से सामान्य की ओर चलती है, यानी कि उदाहरण से परिभाषा की तरफ चलती है और स्थूल से सूक्ष्म की तरफ चलती है। मतलब कुछ आ, मोटी चीज है और उससे हम एक सूक्ष्मता की तरफ जा रहे हैं कि मतलब हम आ, ये चीज इस पर तो लागू ही लागू होगी, मतलब ये चीज सब पर नहीं लागू होगी, लेकिन जो सूक्ष्म है ये सब पर लागू ही लागू होगी। तो इस तरीके से ये चीज याद रखिएगा। तो स्थूल से सूक्ष्म की तरफ जाएं या विशिष्ट विशिष्ट से सामान्य की तरफ, आपकी होगी आगमन विधि। और आगमन विधि की परिभाषा आप जानते हैं क्या होती है, उदाहरण से परिभाषा की ओर हम इसमें चलते हैं। इकाई उपा, उपागम किस शिक्षाविद ने दिया था? यूनिट अप्रोच बतानी है कि किसने दी थी, तो इसका सही आंसर है वो है मॉरिसन। और मॉरिसन ने बताया था कि कोई भी काम करो तो सरल से कठिन की ओर चलना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। ठीक है, इन, इन्हीं के अनुसार है, कभी पूछा जाए कि सरल से कठिन किसने बताया था तो इकाई उपागम है कि आप पहले एक छोटी चीज पकड़िए, उससे जो है कुछ बड़ा बताइए, फिर उससे और बड़ा बताइए। छोटी चीज सरल होती है, बड़ी जितना आप जब बनाते रहेंगे उसको तो वो धीरे धीरे कॉन्सेप्ट उसका इजीली हमारे दिमाग में बैठ जाएगा। अगला प्रश्न है, जेकब एल मोरेनो का संबंध किस विधि से है? तो जैकब एल मोरेनो जो हैं वो समाजमिति यानी कि सोशियोमेट्री मेथड से संबंधित हैं। इन्होंने ही इसका प्रतिपादन किया था। बाकी डिटेल आप हमारे वीडियो से ले लीजिएगा। समाजमिति विधि को साठ तरीके से आप समझ लीजिए कि एक व्यक्ति किसी व्यक्ति से किस तरीके से संबंधित है, ये देखना होता है समाज विधि में। कौन व्यक्ति किससे कितना जुड़ना चाहता है, किसको कौन पसंद करता है, किसको कौन पसंद नहीं करता है। तो इस तरीके से समाजमिति विधि को व्यवस्थित किया जाता है। शिक्षण उद्देश्यों का क्रमिक वर्गीकरण किसने दिया था? शिक्षण उद्देश्यों का क्रमिक वर्ग तो, तो आपको जो क्लासिफिकेशन दिया गया था किसने दिया था? ब्लूम ने दिया था, जिसको ब्लूम की टेक्सोनॉमी भी कहते हैं।
ब्लूम की टेक्सोनॉमी का अंग नहीं है अंडरस्टैंडिंग, इंटेलिजेंस, एक्सपेरिमेंट या नॉलेज। देखिए नॉलेज तो उनका मेन है, अगर कभी पूछा जाए कि ब्लूम टेक्सोनॉमी में सबसे इंपॉर्टेंस ज़्यादा किसको दी गई है तो वो ज्ञान को दी गई है। और प्रश्न पूछ रहा है कि टेक्सोनॉमी का अंग कौन नहीं है, तो वो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो है बुद्धि। ये सही आंसर नहीं है, बस मैं बता रहा था, तो बुद्धि आपका सही आंसर है। ये टेक्सोनॉमी के अंतर्गत नहीं आता है ब्लूम के अंदर, और डिटेल आप ब्लूम टेक्सोनॉमी का भी जो वीडियो है हमारा उसमें चेक कर लीजिएगा। शिक्षण प्रक्रिया का अंतिम सोपान क्या होता है? शिक्षण प्रक्रिया में अंतिम चीज क्या होती है? हमेशा मूल्यांकन ही अंत में आता है और मूल्यांकन ही पूरे जो परीक्षण होता है या कोई परीक्षा होती है उसका आधार होता है। तो अंत में सबसे हम मूल्यांकन करते हैं। निगमन विधि का उपयोग, देखिए निगमन विधि जैसे आगमन विधि थी वो उदाहरण से नियम की तरफ चलती थी, तो निगमन विधि पहले नियम से आ, क्या कहते हैं उदाहरण की तरफ चलती है। तो क्या है आइए देखते हैं। मानसिक क्षमता बढ़ाना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करना, सूत्र की स्थापना करना या सूत्र का प्रयोग करना। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर हम लोग सूत्र का प्रयोग करेंगे, ये सबसे सही इसका आंसर होगा। क्यों ऐसा क्यों है? जब निगमन होता है तो हम क्या करते हैं, हम किसी नियम को तो पहले से ही जानते हैं। भाई नियम मतलब नियम से उदाहरण की तरफ चलना है, तो मतलब हम नियम को पहले से ही जानते हैं, तो हम उसका प्रयोग करके उदाहरण को प्राप्त करेंगे। तो हम सूत्र का प्रयोग कर रहे हैं, नियम का प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है। शिक्षण सहायक सामग्री के अंतर्गत आने वाली वस्तुओं में OHP बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसका पूरा नाम क्या है? तो देखिए जो TLM होता है यानी कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल, उसमें OHP बहुत महत्वपूर्ण होता है। और ओवरहेड प्रोजेक्टर कहते हैं इसको। इसका जब सही आंसर है वो है ओवरहेड प्रोजेक्टर। और प्रोजेक्टर किस प्रकार की सामग्री है? तो प्रोजेक्टर एक प्रकार की प्रोजेक्टिव मटेरियल है शिक्षा में। और ये आता किसके अंतर्गत है? ये आता है दृश्य सामग्रियों के अंतर्गत, यानी कि विजुअल एड्स जो होते हैं हमारे, ये इसके अंतर्गत आता है। क्योंकि प्रोजेक्टर में सिर्फ हम देख सकते हैं, सुन नहीं सकते, और ऑडियो वीडियो वीडियो भी नहीं हो सकता, क्योंकि ऑडियो वीडियो अगर दोनों चीज़ें हो जाएंगी तो वो फिर टेलीविज़न या कंप्यूटर की श्रेणी में आने लगेगा। इसलिए सिर्फ विजुअल एड के अंतर्गत आता है OHP। शिक्षण की डाल्टन विधि आरंभ करने का श्रेय किसे जाता है? डाल्टन विधि किससे संबंधित है? ABCD लिख देते हैं। तो डाल्टन विधि हेलन पार्कहर्स्ट से संबंधित है, और कुछ लोग इसमें डाउट में चले जाते हैं कि डॉक्टर डाल्टन ने दिया था। नहीं, डाल्टन एक यूएसए में सिटी है, उसके नाम पर पार्कहर्स्ट जो थी वो लेडीज थी, उन्होंने डाल्टन विधि का निर्माण किया था। तो ये डाल्टन एक जगह है जो यूएसए में है, उसी के नाम पर रखा गया है।
निम्नलिखित संप्रदायों में से कौन सा व्याख्यात्मक विधि से संबंधित नहीं है? व्याख्यात्मक विधि से संबंधित नहीं है। आइए देखते हैं। शैक्षिक शिक्षण विधि में मौखिक संप्रेषण अत्यधिक होता है, ये तो सही है। इस शिक्षण विधि में औपचारिकता की मात्रा अधिक होती है। विद्यार्थी का स्वरूप निष्क्रिय होता है। बालक को शिक्षण का केंद्र माना जाता है। तो काफी चीजें यहाँ पर है, आ, ये भी गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है। लास्ट में है बालक को शिक्षण का केंद्र माना जाता है, ये सही है। ये व्याख्यात्मक विधि से संबंधित नहीं है, क्योंकि बालक को शिक्षण का केंद्र माना जाना व्याख्यात्मक विधि से संबंधित नहीं होता है, क्योंकि व्याख्यात्मक विधि में जो शिक्षक होता है वो केंद्र केंद्र होता है शिक्षा का, ठीक है। शिक्षण शिक्षक केंद्रित ये होती है, जो भी व्याख्यात्मक विधि होती है शिक्षक केंद्रित होती है, इसलिए बालक बाकी विधियों में होता है, लेकिन सिर्फ व्याख्यात्मक विधि में शिक्षक केंद्रित विधियां प्रयोग की जाती हैं। किस शिक्षण विधि को सुकराती विधि के नाम से भी जाना जाता है? प्रश्नोत्तर विधि सही आंसर है इसका। तो प्रश्नोत्तर विधि को सुकराती विधि, क्योंकि इसका जो निर्माण करता है वो सुकरात माने जाते हैं। कहीं कहीं पर प्रश्नावली विधि भी आ जाती है। एक क्वेश्चन है, यहाँ तो प्रश्नोत्तर विधि लिखा हुआ है, कहीं कहीं पर प्रश्नावली विधि लिखा होता है, वहां पर थोड़ा सा आप लोग संभल के रखिएगा, वहां पे नाम आएगा वुडवर्थ का, ठीक है, वुडवर्थ का नाम आता है उसमें प्रश्नावली विधि में, और सुकराती विधि प्रश्नोत्तर विधि में। अनुसंधान विधि के खोजकर्ता कौन थे? ओके, अनुसंधान विधि को ह्यूरिस्टिक विधि भी कहते हैं। आपको क्वेश्चन को मैंने थोड़ा सा और आसान कर दिया है। ह्यूरिस्टिक विधि भी कहते हैं अनुसंधान विधि को। खोज विधि, अनुसंधान विधि, अन्वेषण विधि, कुछ भी लिखा हो उसका मतलब यही होता है कि वो रिसर्च मेथड के बारे में पूछ रहे हैं। और अब आपके लिए आसान हो गया होगा, क्योंकि आपने अगर शिक्षण विधियां पढ़ी हैं तो आपने सबसे ज्यादा इसको पढ़ा होगा, क्योंकि ये काफी अच्छी वैज्ञानिक विधि मानी जाती है। और ये है आर्मस्ट्रॉन्ग, जी हाँ, प्रोफेसर आर्मस्ट्रॉन्ग जो है वो ह्यूरिस्टिक विधि के प्रतिपादक है। परियोजना विधि के जनक हेनरी किलपैट्रिक, मैंने पहले ही बता दिया, हेनरी किलपैट्रिक परियोजना विधि यानी प्रोजेक्ट मेथड के जनक हैं। वो किसके शिष्य थे ये बताना है, रूसो के, जॉन डीवी के, अरस्तु के या पैथोलॉजी के। सॉरी, पैथोलॉजी नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर पेस्टोलॉजी है, ठीक है। तो पेस्टोलॉजी है, अरस्तु है, जॉन डीवी या रूसो। तो सही आंसर है जॉन डीवी। जॉन डीवी यहाँ पर इसलिए सही है क्योंकि ये भी प्रयोजनवादी थे और किलपैट्रिक भी प्रयोजनवादी थे, शायद उसी बेस पर परियोजना विधि बनी। लेकिन जॉन डीवी ने भी कहीं ना कहीं इस पर शुरुआत कर दी थी, लेकिन अगर ये कहें कि इस पर प्रयोग कर पाए थे तो शायद प्रयोग उनके शिष्य ने किया, हेनरी किलपैट्रिक ने, इसीलिए ये परियोजना विधि के जनक माने जाते हैं। और हेनरी किलपैट्रिक के जो गुरु थे, मास्टर थे, टीचर थे, वो जॉन डीवी थे।
किस विधि के अंतर्गत किसी विषय को छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित करके सूक्ष्मता से अध्ययन किया जाता है? किसी चीज को तोड़ना मतलब किसी बड़ी चीज को कई भागों में डिवाइड कर लेना, ये क्या कहलाता है? इसको कहते हैं विश्लेषण विधि यानी कि एनालिसिस मेथड। तोड़ लेना और फिर जोड़ देना, मतलब जो टुकड़े हैं उनको जोड़ देना और एक बड़ा टुकड़ा बनाना, तो वो क्या कहलाएगा? संश्लेषण। इसीलिए विश्लेषण और संश्लेषण विधि दोनों एक साथ चलती हैं। पहले आप किसी चीज को तोड़ते हैं, फिर उसको उसी में जोड़ते हैं, तब जाकर पूरी बात, पूरा कार्य हो पाता है। जैसे मान लीजिए कोई आप कभी बाइक ले जाइए और अपनी बाइक को आप सर्विस पे डालते हैं तो क्या होता है, बाइक के पुर्जे अलग कर दिए जाते हैं, उसमें जो कमी होती है वो ढूंढी जाती है और उसको फिर से जोड़ा जाता है। तो विश्लेषण करके फिर से संश्लेषण करना ये होता है, एक महत्वपूर्ण विधि है। अगर हम शिक्षण विधि में इसको जोड़ें तो क्या होगा, एक पैराग्राफ है, मान लीजिए एक विषय है, इसको कई पैराग्राफ में आपने तोड़ लिया और छोटे-छोटे पैराग्राफ आपने पूरे कर लिए और उसके बाद फिर से उसको विषय को पूरा कर दिया कि भाई आपकी, आपका ये विषय अब तैयार हो चुका है क्योंकि आपने पूरी पढ़ाई जोड़-जोड़ के तोड़-तोड़ के कर ली। तो इस तरीके से विश्लेषण और संश्लेषण विधि दोनों एक साथ काम करती है। शिक्षण कौशल में पंचपदी प्रणाली के संस्थापक कौन थे? तो वो थे जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट। ठीक है, हर्बर्ट स्पेंसर मत लगाइएगा, ये थोड़े से फेमस ज्यादा हैं, लेकिन जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट थे पंचपदी प्रणाली के संस्थापक। हर्बर्ट की पंचपदी प्रणाली के मूल उपागम में कितने स्तर थे? तो जो पंचपदी जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट ने दी थी उसमें कितने स्तर थे? तो उसमें स्तर थे चार। जी हाँ, पंचपदी लिखा हुआ है, आप सोच रहे होंगे पांच हैं, थे पांच ही, लेकिन वो चार के रूप में सबसे पहले प्रस्तुत किए गए थे जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट के द्वारा। बाद में वो पांच हुए, कैसे हुए जरा इस पर नजर डाल लेते हैं। प्रश्न है, प्रयोग का सिद्धांत, व्यवस्था का सिद्धांत, अभिव्यक्ति का सिद्धांत, स्पष्टता का सिद्धांत, जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट के चार सिद्धांतों में कौन सा संबंधित नहीं है? यहाँ पे चार लिखे हैं, लेकिन चार में एक ऐसा सिद्धांत है जो हर्बर्ट, जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट से संबंधित नहीं, तो वो है अभिवृत्ति का सिद्धांत। जी हाँ, अभिवृत्ति का जो सिद्धांत था ये जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट ने नहीं दिया था। प्रयोग का सिद्धांत, व्यवस्था का सिद्धांत और स्पष्टता का सिद्धांत उन्होंने दिया था। इसको जरा अच्छे से समझ लेते हैं कि इन्होंने जो चार बताए थे वो थे स्पष्टता का सिद्धांत, संबंध का सिद्धांत, व्यवस्था का सिद्धांत और प्रयोग का सिद्धांत। इन चारों को जब जॉन फ्रेडरिक नहीं रहे उसके बाद इनके तीन शिष्यों ने इसको पांच भागों में डिवाइड किया अलग-अलग तरीके से। इनके जो तीन शिष्य थे वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हर्बर्ट स्पेंसर, हर्बर्ट स्पेंसर इनके शिष्य थे। ये बहुत ज़्यादा पूछ लिया जाता है क्योंकि जॉन फ्रेडरिक में, स्पेंसर में भी स्पेंसर लगा हुआ है और उनके में भी स्पेंसर लगा हुआ है। ठीक है, यहाँ पर स्पेंसर नहीं है, यहाँ पर हर्बर्ट होगा, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। तो ये जो हर्बर्ट स्पेंसर थे इनके शिष्य थे और इनके दूसरे जो थे वो सलर थे और एक तीसरे शिष्य थे उनका नाम राइन था। ये तीन शिष्यों ने पंचपदी प्रणाली को कुछ इस तरीके से प्रस्तुत किया। इन्होंने कहा जो पहला है वो होगा प्रस्तावना, दूसरे को कहा गया कि ये होगा उद्देश्य कथन, जो कि आज आप लोग देखते हैं अपने जब आप माइक्रो टीचिंग में कार्य करते हैं, उद्देश्य कथन। तीसरा इन्होंने बताया कि उसका नाम है प्रस्तुतिकरण, प्रस्तुतिकरण। और उसके बाद इन्होंने बताया कि पुनरावलोकन, ठीक है, पुनरावलोकन। और आखिरी जो उन्होंने इंपॉर्टेंट बात बताई कि ये होना जरूरी है वो है प्रयोग व अभ्यास, प्रयोग तथा अभ्यास एक ही में है। तो इस तरीके से इन्होंने पांच पूरे कर दिए। और खास बात है जब आपसे प्रश्न पूछा जाए कि कितने हैं तो आप पांच ही बताएंगे, लेकिन अगर ये पूछ लिया जाए कि मूल रूप से हर्बर्ट, फ्रेडरिक हर्बर्ट ने कितने बताए थे तो आप चार ही बताएंगे। इस तरीके से थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूजन बनी रहती है, इसको आप दूर रखिएगा, अपने दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा। किस विधि को ठेका विधि के नाम से जानते हैं? कॉन्ट्रैक्ट मेथड, ठीक, कॉन्ट्रैक्ट मेथड लिखा हो सकता है, ठेका विधि लिखा हो सकता है। तो इसका सही आंसर है डाल्टन विधि। जी हाँ, डाल्टन यानी कि हेलन पार्कहर्स्ट, जो भी हमने आपको क्वेश्चन बताया था, उन्होंने क्या किया था कि जो अमेरिकन्स थे, अमेरिकन में यह था कि लोग पैसे कमाने के लिए काम करना चाहते थे, उनके पास पढ़ने का समय नहीं था। लेकिन हेलन ने कहा कि कुछ लोग ऐसा है कि काम भी करना चाहते हैं, पढ़ना भी चाहते हैं, तो इसके लिए क्या किया जाए। तो आजकल आप देखते हैं ना, असाइनमेंट दिए जाते हैं, चाहे आप कोई भी ट्रेनिंग करें कि भाई एक मंथ, एक मंथ के लिमिट तक आपको ये असाइनमेंट पूरा करना है, ये मान लिया जाएगा कि आपने इसके बारे में पढ़ाई की है, तो उसको एज ए ठेका मान लिया जाता है कि हाँ भाई आपको महीने भर के में ये काम पूरा करना है। इसीलिए इस मेथड को ठेका विधि के नाम से भी जाना जाता है। अभिक्रमित अनुदेशन के अंतर्गत कौन सा संप्रत्यय नहीं आता है? अभिक्रमित अनुदेशन, ठीक है, अभिक्रमित अनुदेशन तीन प्रकार के होते हैं मुख्य रूप से, वैसे पांच प्रकार के होते हैं लेकिन मुख्य रूप से तीन ही प्रकार के होते हैं, रेखीय, शाखीय, ये शाखीय है, ब्रांच, प्रयोग अनुदेशन, मैथमेटिक अनुदेशन। तो यहाँ पर प्रयोग जो है नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर सही हो जाएगा। शाखीय अनुदेशन, रेखीय अनुदेशन और मैथमेटिक अनुदेशन होता है। और अभिक्रमित अनुदेशन की खास बात यह होती है कि वो किसी भी जो विषय होता है उसको टुकड़ों में बांटकर पूरा करते हैं, चाहे वो रेखीय हो चाहे वो शाखीय हो। और मैथमेटिक जो अनुदेशन माना जाता है, ये माना जाता है कि इसमें पूरी तरीके से हमें तैयारी करनी है, और नाम से भी लग रहा है कि यहाँ पर मैथमेटिक का ज़्यादा यूज है।
प्ले वे किसकी पुस्तक है? बहुत फेमस है, बहुत ज्यादा पूछी जाती है, याद रखिएगा। Henry Caldwell Cook, Froebel, Montessori या पेस्टोलॉजी की, तो सही आंसर है हेनरी कॉल्डवेल कुक। किस शिक्षण शास्त्री के अनुसार लिखना पढ़ने से अधिक महत्वपूर्ण है और यह कौशल पहले सीखा जाना चाहिए? मतलब उन्होंने कहा कि लिखना इंपॉर्टेंट है मोस्ट, यानी ये पहले नंबर पे होना चाहिए, ये दूसरे नंबर पे होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं जो बाकी मनोवैज्ञानिक थे उन्होंने पढ़ने को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी थी, लेकिन एक महान जो शिक्षा शास्त्री रहे उन्होंने कहा कि लिखना इंपॉर्टेंट है, इसको पहले लाना चाहिए जब भी हम किसी को सिखाते हैं कुछ। तो वो थी मारिया मॉन्टेसरी जिन्होंने ये बात कही थी और ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, काफी बार पूछी जा चुकी है। अगला प्रश्न है, वह मापन जिसमें अंतरित मापन के लक्षणों के साथ परम शून्य भी निहित होता है, जोड़ घटाना गुणा भाग सभी गणितीय संक्रियाएं भी संभव होती हैं। आ, काफी अच्छा क्वेश्चन है और ये जो है वो शिक्षण में जो मापन होता है उससे संबंधित प्रश्न मैंने पूछा है। तो आप मापन वाला वीडियो देखिएगा, आपको सारे कॉन्सेप्ट उसमें क्लियर हो जाएंगे कि ये चारों मापन कहाँ यूज होते हैं। लेकिन अभी मुझे इसका उत्तर बताना है कि परम शून्य यानी कि एब्सोल्यूट जीरो जो होता है वो किसमें होता है। तो एब्सोल्यूट जीरो जो आप देख रहे होंगे इंग्लिश में, एब्सोल्यूट जीरो जो है वो अनुपातिक मापन में पाया जाता है कि मतलब जो भी संक्रियाएं होंगी वो एब्सोल्यूट जीरो से शुरू होंगी, बाकी में नहीं होता है। नामित मापन क्या है भाई, आपको नंबर्स दे दिए जाएंगे कि भाई जैसे खिलाड़ी होते हैं उनके टी शर्ट पे लिखा होता है उनका नंबर नाइन है, टेन है, तो उनके खिलाड़ियों के पीठ पर अगर कोई नंबर पड़ा हुआ है तो उससे कोई लेना देना तो होता नहीं है, बस नंबर्स हैं, उनकी टी शर्ट की एक सीरीज पड़ी हुई है, ओके कोई बात नहीं। इस तरीके से जैसे आपका मोबाइल नंबर है, जैसे आपका पिन कोड नंबर है, तो ये कोई क्वालिटी के हिसाब से नहीं दिया जाता है। तो कई चीज़ें हैं वो आप मापन के वीडियो में देख लीजिएगा। यहाँ पर जो सही आंसर है वो है अनुपातिक मापन यानी कि रेशियो मेजरमेंट। अगला प्रश्न है, विषय को कई भागों में विभाजित करके बीच-बीच में छात्रों से प्रश्न पूछकर उनका मूल्यांकन करना क्या कहलाता है? निर्माणात्मक मूल्यांकन, योगात्मक मूल्यांकन, निदानात्मक मूल्यांकन या क्रमित मूल्यांकन। तो पहली बात तो यही तीन मूल्यांकन होते हैं। क्रमित तो मापन होता है, यहाँ पर ये मैंने एक्स्ट्रा जोड़ दिया अलग से। इन तीनों में से आपको सही आंसर चुनना है। मूल्यांकन वाले वीडियो में आपको सब कुछ पता चल जाएगा, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ बता दूं आपको सही आंसर। यहाँ पर जो बीच-बीच में हम छात्रों से प्रश्न पूछते हैं, उनका मूल्यांकन करते हैं, उसको हम कहते हैं योगात्मक यानी कि माफ कीजिएगा, निर्माणात्मक मूल्यांकन कहते हैं, और इसको फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन कहते हैं। इंग्लिश में ज़्यादा अच्छा रहेगा, या अगर आप याद रखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
और जो योगात्मक होता है यानी कि सम्मेटिव होता है वो होता है लास्ट में, जब पूरी एग्जाम हो जाएगा लास्ट में इवैल्यूएशन होगा। जो निदानात्मक होगा ये अलग से किया जाता है कि भाई आपने जो समस्याएं थी, जो दिक्कतें आई थी, अब वो आ, कैसे दूर करनी है, ये उसके लिए यूज़ किया जाता है। तो इस तरीके से तीनों मूल्यांकन इंपॉर्टेंट है आपके क्वेश्चन में। अगला है पर्यटन विधि के विधि छात्रों को प्रत्यक्ष ज्ञान देने के सिद्धांत पर आधारित होती है। ये किसने कहा और पर्यटन विधि के प्रवर्तक कौन थे, ये भी इंपॉर्टेंट थिंग है। तो यहाँ पर पेस्टोलॉजी सही आंसर है आपका। पेस्टोलॉजी ही पर्यटन विधि से संबंधित हैं और उन्होंने ही कहा था कि प्रत्यक्ष ज्ञान जो है वो पर्यटन विधि से दिया जा सकता है। यह मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित होता है जिसमें बालक को स्वतंत्रतापूर्वक सोचने, विचारने, निरीक्षण करने तथा कार्य करने का अवसर मिलता है। काफी अच्छा प्रश्न है और मैं तो कहूंगा कि इस विधि पर सबसे ज्यादा प्रश्न आते हैं। चलिए देखते हैं आंसर। प्रश्नावली विधि, परियोजना विधि, समाजमिति विधि या साक्षात्कार विधि। सही आंसर है परियोजना यानी कि प्रोजेक्ट मेथड, और सबसे अच्छा मेथड है। कई लोगों ने मुझसे पूछा कि अगर शिक्षण विधियों में सबसे अच्छा कौन सा मेथड होता है, तो मैंने कहा कि हर चीज़ अपनी अलग-अलग तरीके से होती है। अगर आप हिंदी पढ़ रहे हैं या गणित पढ़ रहे हैं तो सबकी अलग-अलग अपनी तरीके होते हैं, हर चीज़ को अपने अलग-अलग तरीकों से पढ़ना चाहिए। तो किसी का कोई विशेष मेथड नहीं हो सकता कि इस विधि से आप सारे काम कर लोगे। लेकिन फिर भी जो मोस्टली सब्जेक्ट होते हैं जिसको हम करके सीखते हैं, करके सीखने वाली बात होती है बालकों के द्वारा, छात्रों के द्वारा, वो होती है प्रोजेक्ट मेथड से। तो ये सबसे अच्छा मेथड माना जाता है। किस शिक्षण शास्त्री के अनुसार अध्यापक का स्वरूप एक माली के समान होता है और वो बगीचों की रखवाली करता है? तो इसको सीधे आपको आंसर पे ले चलता हूँ। किसने दिया था किंडरगार्टन? फ्रॉबेल ने दिया था। तो फ्रॉबेल ने बताया कि बच्चे जो हैं वो फूलों के समान हैं, छोटे पौधों के समान हैं, जिसको माली यानी कि अध्यापक जो है वो माली एक रखवाली के रूप में उनको व्यवस्थित करता है, उनका जो है विकास करता है। ये सारी बातें फ्रोबेल ने अपने सिद्धांत में कही थी। कहीं ना कहीं रूसो भी सही है। अगर आपको फ्रोबेल नहीं मिलते हैं तो रूसो सही हो जाएंगे, क्योंकि रूसो भी प्रकृतिवादी थे, उन्होंने भी अध्यापक को एक माली के रूप में व्यवस्थित किया था, लेकिन फ्रोबेल ने जो है अपने सिद्धांत में पूरी तरीके से इसको रखा है, इसलिए फ्रोबेल ज़्यादा सही है। लेकिन ऑप्शन ना होने पर रूसो आप लगा दीजिएगा। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला का निर्माण किसने किया था? ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं और अच्छे से पढ़ लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर दीजिएगा कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला का निर्माण किसने किया था? John Dewey, Watson, William Wundt या थॉर्नडाइक ने? उम्मीद है आप, आप इसका आंसर जरूर देंगे और अगले वीडियो में मैं इसका आंसर दूंगा। और अगला वीडियो मेरा लास्ट वीडियो है 300 सीरीज का, तो जरूर देखिएगा। जल्दी ही मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। Thank you very much.